तो फ्रेंड्स, गाने के जो आखिर में एक सीन होता है, जो छतरियों का सीन है, वो कुछ यहाँ से होता होता है। जो मिथुन सर होते हैं तो वो क्या है, बस को रुकवाने के लिए भागते भागते आते हैं। बोल होते हैं कभी कभी शाम ऐसे ढलती है। तो इस छतरी का सीन है, इस छतरी को दोस्तों देखो एक सीन यहाँ से कुछ इस तरीके से लिया गया है, आप लोग देख सकते हो, ये इसमें मैच कर सकते हो स्क्रीनशॉट में ये वाला। और पीछे आप लोगों को दिख रहा होगा एक पीछे पहाड़ है, थोड़ा सा दिख रहा है। दोस्तों देखो अगला सीन यहाँ से लिया गया है, जब गाना शुरुआत होती है, जिहाल मस्ती मुकुंद बरंजिस, वो सीन, वो लेडी जो यहाँ है तो यहाँ से सीन शॉट नहीं, सीन ले नहीं पाता इस वजह से। और ये ये जो छतरी है ये भी दिखाई गई है, ये बड़ी छतरी है ये दिखाई गई है। एंगल कुछ ऐसे लिया था। और जो ये नीचे आप पुलिया देखो, ये पुलिया के नीचे से दिखाई देता है यहाँ पे। दोस्तों देखो जो ये पुलिया है इसका सीन लिया जाता है जब वो लास्ट गाना ख़त्म होने को आता है तब वो बस से जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों से बात करने वाला हूँ गुलामी मूवी शूटिंग लोकेशन के बारे में। दोस्तों गुलामी मूवी का एक सॉन्ग है, बहुत ही प्यारा सॉन्ग है, आप लोगों ने सुना भी होगा, अगर नहीं सुना है तो सुन लीजिए। गाने का नाम है जिहाल मुस्किम मुकुन बरंजिस, जिसके कलाकार हैं मिथुन चक्रवर्ती सर, रीना राय मैम, अनीता राय मैम। तो दोस्तों आपको मैं जानकारी के लिए एक बता दूं थोड़ा, मैं अल अलवर राजस्थान से आया हूं और राजस्थान के जोधपुर में मैं आया हूं। ये पड़ता है करीब 500 किलोमीटर आसपास। और जो जिस जगह गाने की शूटिंग हुई थी वो उस जगह का नाम है पंचकुंडा की छतरियाँ। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा आपको। और ये करीब रेलवे स्टेशन से 12 किलोमीटर दूर पड़ती है। तो दोस्तों मेरा नाम है मनीष सर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में एक घंटी का बटन है उसे भी दबा देना। अगर आप लोग मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी हैं तो पुरानी वीडियो भी देख लेना। तो दोस्तों चलते हैं उस लोकेशन पर और लोकेशन पर चल कर आप लोगों से मिलते हैं। वहाँ के जो सारे सीन है वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखो इस पुलिया का भी सीन लिया गया है, पर अभी हम उस लोकेशन पर चलेंगे जहाँ पर वो बस जाती है ना, वो बस जाती है और वो बस में आते हैं, तो उस लोकेशन पर चलेंगे। और अभी भी यहाँ पे क्या ये पूरा झाड़ झंखाड़ जाली, मतलब यहाँ पे जंगल है पूरा, ये उस जगह तो बिल्कुल खाली था। तो इधर है वो पुलिया, उस पुलिया की तरफ हम चलते हैं, जंगल से, जंगल के अंदर से हम चलते हैं और वो सीन दिखाऊंगा, फिर आपको बारी बारी एक एक सीन में दिखाऊंगा।
आप लोग देख रहे हो, देखो ये बिल्कुल पुराना है, बिल्कुल पुराना है, उसको दूसरी तरफ से रिपेयर कर दिया है। और अभी हम चलेंगे ऊपर की तरफ, ऊपर से सीन दिखाऊंगा, इसको थोड़ा जूम करके दिखा दूँ आपको। देखो ये पुलिया देख रहे हो, ये वही पुरानी पुलिया है, बस इसमें थोड़ा रिपेयर किया है, बाकी दूसरी तरफ से पूरा रिपेयर किया है। तो आपको मैं रोड दिखा दूँ, फिर यहाँ पे एक बड़ी पुलिया और है पुरानी, उसका भी सीन दिखाऊंगा चलकर। तो दोस्तों देखो आज ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, ये रोड आप देख रहे हो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, क्योंकि उन्होंने एंगल कुछ ऐसे लिया था। और जो ये नीचे आप पुलिया देखो, ये पुलिया के नीचे से दिखाई देता है। यहाँ पे अभी मैं आया था, ये पुलिया यहाँ से दिखाई देती है, क्योंकि अब यहाँ पे पूरी ये कीकर बबूल के पेड़ हैं जो आ गए हैं। और अभी यहाँ पे देखो एक गौशाला भी बना दिया गया है, श्री दाऊद दयाल दाऊद दयाल गौशाला बना दिया गया है यहाँ पे ना। और अभी मैं आपको एक बड़ी पुलिया है जो पीछे आप लोग देख रहे हो, वहाँ का एक सीन है, उसको दिखाऊंगा। स्क्रीनशॉट आप मैच कर लेना, बिल्कुल वही सीन मिलेगा। और उसके बाद में हम चलेंगे पंचकुंडा की छतरियाँ, पंचकुंडा की छतरियाँ आप लोगों को मैं फिर वहाँ दिखाऊंगा। दोस्तों देखो जो ये पुलिया है इसका सीन लिया जाता है जब वो लास्ट गाना ख़त्म होने को आता है, तब वो बस से जाते हैं, तो यहाँ से वो सीन लिया जाता है। और आप देखो पीछे बैकग्राउंड में जूम करके दिखाता हूँ आप लोगों को, ये जो पीछे गौशाला के पीछे आपको छतरियाँ दिखाई दे रही होंगी, तो स्क्रीनशॉट में देखना वो जो छतरियाँ थोड़ी थोड़ी दिखाई देती हैं। और जो ये पुलिया है इसको मैं आप लोगों को अंदर से दिखाता हूँ, वाइल्ड एंगल में पूरा दिखाता हूँ। ये पुलिया आज कैसे दिखता है, इसके अंदर क्या क्या लगाया गया वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि हमारे पहले मतलब जो कारीगर थे वो कैसे कार्य करते थे, उनकी जो कला थी वो क्या थी। इसके अंदर कोई बीम वगैरह कुछ नहीं है। तो दोस्तों देखो अभी चलते हैं अंदर का जो सीन है वो दिखाता हूँ। <laughs> हाँ देखो देखो आप लोग देख सकते हो इसके अंदर कोई सरिया नहीं लगा हुआ है, ओनली ये पत्थर की जो पट्टी होती है उनके ऊपर ये जो पुल है आज भी टिका हुआ है। ये देखो पता नहीं कौन से सन में ये बना होगा, मुझे इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है। और ये वो रास्ता है, आप लोग देख सकते हो रास्ता भी कुछ ऐसा दिखाई देता है। और इसके अंदर कुछ सुरंग टाइप का बना हुआ है, जो आप ये पुलिया देख रहे हो ये कुछ सुरंग टाइप का बना हुआ है इसके अंदर से, ये आप देख सकते हो पूरा आर पार एक बड़े बड़े पिलर दिखाई देते हैं। और इसकी मजबूती तो मेरे हिसाब से शायद काफ़ी मजबूती होगी। इसके ऊपर भी देखेंगे हम चल के, अगर कोशिश करेंगे ऊपर जाने की, इसके ऊपर क्या है, क्योंकि इसके नीचे से पानी से टपकता मेरे हिसाब से कोई ये नहर वगैरह हो कोई भी, तो ये सीन है। और अभी हम चलेंगे दूसरी जगह पर, दूसरे सीन है वो आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स अभी मैं चलता हूँ, आप लोगों को ले चलता हूँ जो मेन वो जो पूरी छतरियाँ हैं जहाँ का पूरा सीन लिया गया, वो डांस करते हैं जिनको पंचकुटा की छतरियाँ बोलते हैं। तो अभी हम चलते हैं उस जगह पर, वहाँ का पूरा सीन है, काफ़ी अच्छे से दिखाएंगे आप लोगों को, मज़ा आने वाला है। वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना और लाइक करना ज़रूर भाई।
तो फ्रेंड्स अभी हम पहुंच चुके हैं पंचकुंडा की जो छतरियाँ देख रहे हो, एक तो ये रास्ता आता है यहाँ से और एक रास्ता इधर से आता है। और जो ये पंचकुंडा की छतरियाँ हैं उनका ये मेन गेट है, आप लोग देख रहे हो ये उनका मेन गेट है। और इसके बारे में लिखा गया है जो जिनकी ये छतरियाँ, जिनकी याद में ये छतरियाँ बनाई गई है, आप लोग देखो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, आप लोग पढ़ लेना। पंचकुंडा की छतरियाँ जोधपुर राजघराने के प्रारंभिक शासकों एवं रानियों का ये प्राचीन दाह संस्कार स्थल पंचकुंडा में रहा है। और बाकी आप लोग देख लेना, इसमें इंग्लिश में भी लिखा गया है यहाँ पे। और अभी हम चलेंगे इसके अंदर, इसका अंदर का जो सीन है वो मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए अंदर चलते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो ये पंचकुंडा की छतरियां हैं और यहाँ पर इनकी रखरखाव के लिए दो गार्ड भी लगाए हैं। और आप लोगों को मैं बता दूं, देखो यहाँ की जो जोधपुर है, यहाँ की जो ज़मीन है वो पूरी नीचे से पत्थर है पूरा ना, ये लाल पत्थर निकलता है यहाँ से। और ये जो छतरियाँ हैं वो भी पूरी लाल हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बारी बारी लोकेशन दिखाता हूँ, जो यहाँ के जो सीन है स्क्रीनशॉट लगा के मैं आप लोगों को बारी बारी से वो लोकेशन दिखाता हूँ। दोस्तों देखो मूवी के अंदर एक सीन यहाँ से लिया गया है, आप लोग देख सकते हो ये छतरियाँ दिखाई देती हैं। ये क्या है कि मैं सीन वाइल्ड एंगल से शॉट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर देखो इधर ये झाड़ियाँ हैं तो यहाँ से सीन शॉट नहीं, सीन ले नहीं पाता इस वजह से। और ये ये जो छतरी है ये भी दिखाई गई है, ये बड़ी छतरी है ये दिखाई गई है। और आप लोग देख रहे हो ये छतरी का भी सीन आता है साइड में। और यहाँ पर वो गाना होता हो, हो, और ये जो आप पत्थर देख रहे हो ये पत्थर आज भी वही पत्थर पड़ा है, यहाँ पर उनके तंबू लगे हुए थे, आप लोग ये देख सकते हो स्क्रीनशॉट में देखना, यही सीन है। और अभी मैं आप लोगों को ले चलता हूँ अगले सीन की तरफ। यहाँ पर काफ़ी सीन लिए गए हैं अलग अलग एंगल से और यहाँ पे काफ़ी छतरियाँ हैं। तो मैं आप लोगों को दूसरी तरफ ले चलता हूँ और वहाँ के जो सीन है वो दिखाता हूँ किस एंगल से सीन शॉट लिए गए हैं। दोस्तों देखो अगला सीन यहाँ से लिया गया है जब गाना शुरुआत होती है, जिहाल मस्ती मुकुंद बरंजिस, वो सीन, वो लेडी जो यहाँ पे खड़ी होकर डांस करते हैं, तो आप लोग स्क्रीनशॉट में देख सकते हो ये सा वो सीन आएगा। बड़ी छतरी है जो इसका थोड़ा लिया गया है और ये जो एक छतरी है इसके ऊपर गुम्बद टूटा हुआ है, दूसरी छतरी के ऊपर गुम्बद लगा हुआ है, यही स्क्रीनशॉट में आप लोग देख सकते हो, ये वाला वो सीन है। और अभी मैं ले चलता हूँ अगले सीन की तरफ। अगला सीन है उस एंगल से अगला सीन दिखाऊंगा, चलिए अगले सीन की तरफ चलते हैं। दोस्तों देखो अगला सीन कुछ इस तरीके से है, आज ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, स्क्रीनशॉट में आप देख लेना। ये जो पीछे छतरियां हैं वो मैच कर जाएंगी सारी छतरियां। और ये पत्थर आप देख सकते हो, ये पत्थर जिस भी तरीके से ये इसकी बनावट है ना, आप लोग देख सकते हो। और इसका जो इसके यहाँ पे एक बड़ी छतरी भी है, ओ ये वाला सीन है। चलिए अगला सीन दिखाता हूँ।
दोस्तों देखो एक सीन यहाँ से कुछ इस तरीके से लिया गया है, आप लोग देख सकते हो, ये इसमें मैच कर सकते हो स्क्रीनशॉट में ये वाला। और पीछे आप लोगों को दिख रहा होगा एक पीछे पहाड़ है, थोड़ा सा दिख रहा है। तो यहाँ पर वो गाने का वो सीन होता है, वो आके पहलुओं में बैठे रात रंगीन, कुछ ऐसे ही था वो ना। तो ऐसे यहाँ से शूट होता है, फिर वो सीन ऐसे आ जाता है, यहाँ से घूम गए, फिर उसके बाद में कुछ इस तरीके से वो सीन लिया जाता है। और आप लोग स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हो। देखो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है आपको, ये सब ये छतरियाँ दिखाई दे रही होंगी, तो सीन ऐसे लिया गया है। और अभी हम चलेंगे अगले सीन की तरफ। अगला सीन है उसको खोज के आप लोगों को दिखाएंगे। यहाँ पे काफ़ी परेशानी हो रही है सीन खोजने में, क्योंकि ये सारी छतरियाँ लगभग लगभग एक जैसी है। दोस्तों यहाँ पे वो सीन लिया गया था जहाँ पे मिथुन दादा डांस करते हैं डपली लेकर। ये अभी ये देख नहीं पाएंगे स्क्रीनशॉट में क्योंकि ये झाड़ी की वजह से, तो डपली लेकर वो डांस करते हैं। तो उसके बाद में कुछ एक सीन फिर वो म्यूजिक चालू हो जाता है, तो वहाँ वो वाला सीन है जो यहाँ से लिया गया है कुछ इस तरीके से। मैं जूम करके दिखाता हूँ आप लोगों को, स्क्रीनशॉट में आप लोग देख लेना। देखो ये थोड़ा सा ये पिलर दिखाई देता है लेफ्ट साइड में, और ये तीनों छतरियां हैं ये जो दिखाई देती हैं, और एक ये छतरी दिखाई देती है राइट साइड की तरफ, ये छोटा सा गुंबद है। यहाँ पर वो म्यूजिक चलता रहता है, डांस करते हैं, वो वाला सीन यहीं का आप स्क्रीनशॉट में भी मैच कर सकते हो। दोस्तों अगला सीन है जो कुछ इस तरीके से, देखो आप ये जो छतरी देख रहे हो इसमें वो लड़की डांस करती हुई चढ़ती है, और वो डायलॉग होता है गाने का, वो बोल होते हैं कभी कभी शाम ऐसे ढलती है। तो इस छतरी का सीन है, इस छतरी को मैं पूरा दिखाता हूँ आप लोगों को। वाइल्ड एंगल से क्या है कि ये पूरा इसका सीन है जो कवर हो जाएगा, फिर आपको अच्छे से समझ आएगा स्क्रीनशॉट में। देखिए दोस्तों ये वो पूरी छतरी है, कुछ ऐसी दिखाई देती है वाइल्ड एंगल से, और ये तैयार नहीं हुई है क्योंकि इसको तैयार होने ही नहीं दिया, ये पूरी खाली ऐसे ही रखी हुई है। तो फ्रेंड्स गाने के जो आखिर में एक सीन होता है, जो छतरियों का सीन है, वो कुछ यहाँ से होता होता है। जो मिथुन सर होते हैं तो वो क्या है, बस को रुकवाने के लिए भागते भागते आते हैं, और वो इधर की तरफ इधर की तरफ एक रोड है, मैं आपको इस बाउंड्री के ऊपर चढ़ के दिखाता हूँ उस रोड को। तो वो बाउंड्री के ऊपर चढ़ के दिखाता हूँ वो रोड को। तो इधर से वो रास्ता आ रहा है, और अभी गौशाला बन गई है, पर मैं दिखाऊंगा आपको उसमें क्या वो जो पुलिया है उसका बैकग्राउंड दिखाया गया है, जो पुलिया है उसका बैक दिखाया गया है थोड़ा सा ना।
देखिए फ्रेंड्स, इधर से जो मिथुन सर होते हैं वो भागते भागते आते हैं और यहाँ पर देखो अब ये ये गौशाले के अंदर आ गई है ये जो जगह है, उस समय खाली थी। यहाँ पे ये जो बाउंड्री देख रहे हो गौशाले की, तो इसके सामने ही जस्ट एक रोड है और मैं आपको पुल दिखाता हूँ जूम करके। इस पुल का सीन देखो, ये जो पुलिया देख रहे हो आप, ये बाउंड्री से इधर की साइड में, ये पहाड़ के पास में ये वाली ये पुलिया का सीन है। इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड दिखाई देता है, ये इस गौशाले की वजह से दिखाई नहीं दे रहा, ये गौशाला है तो इसकी वजह से दिखाई नहीं दे रहा सीन। उसके बाद में वो बस में चढ़ जाते हैं और गाना ख़त्म होने को आ जाता है। तो मेरे दोस्तों आप लोग देख सकते हो जो मिथुन दादा हैं, जो ये जो रोड देख रहे हो, मैं उधर से आपको इसे दिखा नहीं पाया, उसके लिए मैं दूसरी तरफ आया हूँ। और इसी जगह पे वो बस को रुकवाते हैं और ये रोड इधर से आता है। और आप लोग देख सकते हो, देखो आपको बैकग्राउंड में जो मैं पुलिया की बात कर रहा था, ये वो पुल दिखाई देता बैकग्राउंड में, आप लोग देखना थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है। और ये रास्ता उसी पुल की तरफ से आता है, नीचे से, उसके नीचे से आता है। यहाँ पे पास में ही गौशाला है, ये इसके पहाड़ हैं चारों तरफ हैं, जो ये पूरे लाल पत्थर के पहाड़ हैं। तो दोस्तों यहाँ के जो सीन थे वो मैंने आप लोगों को दिखा दिए हैं। तो इस वीडियो को हम यहीं करते हैं समाप्त। दोस्तों मुझे ना आप वीडियो में कमेंट करके बताना आपको ये छतरियाँ कैसी लगी और इस गाने की लोकेशन है जो आपको कैसी लगी, जो भी है। और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके साइड में घंटी का बटन है उसे भी दबा देना। चलिए हम मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।